थो लोग एक दूसरे से मिले जो एक दूसरे से प्यास कर पाएंगे यह वागत प्रुम व spricht 32 की एक मुवी में देखने वाले एक अच्छे से मेसेज के साथ आती है इसके इंडिंग में बहुत ब्यूटिफुल है तो अंतर इस वीडियो को ज़रू देखेगा अगर आपको वीडियो चल लगता है तो प्लीज से लाइक और कमेंट शरू कर दीजिए बिना विश्देरी के इसकी सिंगिंग उसे बहुत अच्छी लगती है एक लेड़ी उसे पास आती है और पूछती कि क्या तुम मेरी टिंडर डेट हो सालवर्डर इसके लिए मना करता है उसने उस लेड़ी जिसका नाम था उपरी उससे पूछा क्या तुम उस लड़की को चानती हो पुखेरती कि भुलेड की उस आत्मे में इंटरेस्टेड हो परी सालोडोर से के दिए क्या तुम्हें जाकर क्रना चाहिए शालोडोर ने ट्राय किया और अरियाना उसे आग लगाने देती है डांस के बाद सालोडोर अरियाना के पास किया वो पेंट अरेच कर रही थी तो गलती से सालोडोर के शर्ट पर गिर जाती है सालोडोर को बुरा लग रहा था क्योंकि उसका लखी जैकेट था वारेन को कहता है कि तुम्हारी सिंगिंग और डांसिंग बहुत अची थी अरियाना खेती कि यहाँ पर सद्यों से डांसिंग और सिंगिंग चलती आ रही है जब भी कोई कंट्रिमान यहाँ पर आकर सेटल होता है तुसे वेलकम करने के लिए हम डांस करते है बातो बातो में आरियाना को बता चला इस सालोडॉर यही परेरा है उबरीन के पास है तो आरियाना की आंटी है उबरीनी आरियाना से कहा कि इनका अच्छे से खायाल रखना यह हमारे नए नए गेस्ट है आरियाना एक फ्रीश परेट थी उसे अलग अलग जगा पजाना और अलग एक languages को सीखना बहुत या अच्छा लगता था वो सालोडोर को उसका room दिखा देती है सालोडोर ने पुझा कि तुम्हारी shift कब खतम होती है आयान ने कहता है कि वो मेरे उपर depend है सालोडोर कहता है कि मैं तुम्हें drink offer करना चाहता था आयाना कहता है कि मुझे handsome लट के उतने अच्छे नहीं लगते सालोडोर मजाग करता है कि मुझे भी नहीं लगते आयाना ने कहा कि तुम्हारे welcome के लिए हम drink करी सकते है उसे बुचता है कि क्या तुम्हारा कोई boyfriend है आयाना कहती कि मैं single हूँ और कोई भी commitment नहीं चाहती सालोडोर कहता है कि मेरा भी कुछ ऐसा ही है पर commitment जब करनी पड़े तब मैं कर सकता हूँ इन दोनोंने बहुत सारी बाते की सालोडोर आयाना के करीब आगया उसे कहती कि मैं first date पर किस नहीं करती सालोडोर कहता है कि टेक्निकली हम date पर नहीं गए इसके बाद एक दुसरे को किस कर ले थे और भई पर intimate हो गए नेक्स दे सालोडोर आजब आयाना से मिला उसे कहता है कि कल रात बहुत अमेजिंग थी अपरी को इन दोनों की chemistry बहुत अच्छी लगती है अर्याना जो भी काम कर रही थी तो सालोडोर उसके पीछे पीछे जा रहा था उसे बुछती कि तुम्हें यहावर कब तक रुखने वाल हो वो कहता है कि एक दो साल रुख सकता हो अर्याना बुछ दी कि क्या तुम शुट्टी ले रहेगा सालोडोर कहता है कि यहावर मैं होटेल बनवाने के लिए हूँ अपना सारा काम उसे दिखाता है पर अर्याना इंप्रेश नहीं थी उसे नेचर के अगेंज जाकर बड़ी बेड़ी बिल्दिंग्स बनवाना अच्छा नहीं लगता था सालोडोर का प्लान था कि उनकी होस्टेल को भाई करेगा और वही पर होटेल बनवाएगा इस बात से वह बहुत ज़्यादा गुस्सा होगे उसे कही थी कि तुम सब कुछ डिस्ट्रा करने के लिए रेड़ी था टूर अरेंज होई और इनके साथ और पाच्छे लोग आने वाले थे पर वो वहाँ पर पोच्छ थे इने जो लोग आये थे उनकी तबियत बहुत ही खराब थी क्योंकि बहुत ज़्यादा ड्रंक थे कोई नाने की वज़े से टूर गैंसर होने वाला था सालोडोर ने अरियाना के नेक पर एक टैट्टू देखा जिसको पिक्चर लेता है वो यह तरा है कि इसका मीनिंग क्या है अरियाना केती की एक स्पेशल टैट्टू आर्टिस ने बनवाय हुआ था तुम्हें उसे स्टोरी सुनाने पड़ती है और अगर स्टोरी सुनकर उसे अच्छा लगे तब यो टैट्टू तुमारे लिए बनवाती है सालोडर इसमें इंट्रेस्टेड हो गया पर अरियाना इसका मीनिंग उसे नहीं बताती है वो स्टोरी भी बताने से मना करती है इसके बाद इंस्टाग्राम के लिए फोटो लेते है रात में उन्होंने कैम्प और फायर बनवाए तारों के नीचे सोय हुए थे अरियाना कहती है कि तुमारे सेवन स्टार होटेल कभी भी फिलिंग नहीं देगा हाइकिंग करते करते हैं बहुत दूर आ गये थे सालोडर कहता है कि हमरे टूर तो बहुत ही छोटा था आरियाना कहती कि जाद में इन सब चीजों पर भी लियू नहीं करती इस मुवमेंट मुझे ब्यूटी है इसी को एंजॉय करना चाहती थी सालोडर कहता है कि बच्पन में मुझे भी म्यूजिक बहुत अच्छा लगता था म्यूजिक में पैटन्स होते थे और यही पैटन्स उसे मैथमेटिक्स में अच्छे लगने लग गए और बाद में वो आर्किटेक्चर में चला गया आरियाना उसे कहती है कि बिजनेस की वज़े से तुमें गलत रास्ते पर चलने लग गया पास में बैटकर हो मेडिटेक्ट करने लग गए सालोड और कभी भी इस तरीके से शान नहीं बैट सकता था उसे मसाज देती है और रिलाक्स रहने के लिए कहती है थोड़ी देर में वो सो गया था और बाद में उसे जब नीन आती है तो वो बिलिव नहीं कर पाता कि दिन की बीच में वो सो गया था अरियाना ने कहा कि इस तरीके से न्यू चीज़ें डिस्कोवर करना ये बहुत इंपोर्टन्ट होता है सालोड और हमेशा अपने काम को लेकर वरीज करता रहता है पर आरियाना कहती है मैं अपने डे टू डे मुवमेंट के लिए जीती हूँ उसे किसी भी जीस के लिए वरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती बाते करते करते हाइस प्रिक तक आ के वो इस मुवमेंट को कैप्चर करते है वहाँ पर एक कोरियन कपल भी था जोने फोटो लेने के लिए हेल्प करता है उन्हें लगता है कि आरियाना और सालोडोर मैरीड है सालोडोर भी कोरियन में उनसे बात करा था और उनने भी उनके मैरेज के लिए कॉंगरेट करता है अरियाना कुछ भी समझ नहीं पाई थी तो सालो डौर नो से सब कुछ बता दिया अरियाना कहती कि यहाँ तुमें फोन पर डिस्टार्क होने की कोई भी जरुरत नहीं है उसे फोन चिनने की कोशिश करती है पर सालो डौर का फोन ढूट कया वो इसकिलों से बहुत सौरी कहती है पर सालोडोर इससे बहुत अपसेट हो गया था अरियाना कहती कि इससे तुम अपने अडिक्षन से बच सकोगे सालोडोर गयता है कि पाच दिनों से मैंने यूज नहीं किया था मुझे कोई भी अडिक्षन नहीं है सिर्व अपनी कमपनी को लेकर वो जरा फरीड था गयता है कि हर कोई दुमारे जैसा नहीं जी सकता थोड़ी देर में आरियानों से गहती है कि अगर तुम गुस्ता ना हो तो एक जगा पर हम जा सकते है यह एक माउंटन पर बहुती ब्यूटिफुल सा स्विंग पूल था सालोडोर ने आरियाना के बोड़ी पर एक सकार देखा वो गयता कि मुझे सकार जो रिप्रेजेंट करते हो बहुती अच्छा लगता है कि एक बार तुमें घावा है उसके बाद वो रिपेर भी होता है वो दोनों स्विंग करने लग गए सालोडोर उसे बुछता है तुम हमेशा अलग-अलग जगा पर जाती रहती हो तो क्या तुमें डर नहीं रगता है आरियाना कहती कि एक्स्प्लॉरेशन में तो बहुत मज़ा है वो कभे भी उसे कहा जाना है कि वो डिसाइड नहीं करती अलग-अलग जगा पर जाती रहती है सालोडोर उसके करीब आ गया तो आरियाना कहती कि हम दोनों ने डिसाइड किया था कि हम दोनों एक दूसरी के लिए सही नहीं है सालोडोर कहता है कि हम दोनों एक दूसरी से दूर नहीं रह सकते उन्हें पता था कि उन दोनों को रिलेशनशिप नहीं चाहिए पर इस मुवमेंट को एंजॉय करना चाहते थे तो इस दोनों इंटिमेट हो जाते है इसके बाद अपने टूर में उन्हें जहाँ जाना था एक हायस मौंडन पर वहाँ पर वो पहुच गये यह बहुत ही ब्यूटिफुल था वह यहाँ पर उसे किस कर थे और सालोड और ने कहा कि क्या तुम मेरे प्यार में पढ़ रही हो मैंने तुम से कहा था कि मुझे वही कि वही नीची उतर जाती है वैसे अफसे डोकर वो घर पर आई उपरी उससे बुछती कि क्या तुम दोनों में फिर से जगड़ा हुआ सालोड और बस के साथ जो भी हुआ था यह उससे बता देता है उससे बुछता है कि आरियाना के साथ हुआ क्या था अबरी ने कहा कि यहावर में एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बनानी है इसके लिए परमिशन नहीं मिल रही थी इसलिए सालोड और को यहाँ के ऑफिशियल से उसने मिलने के लिए का वो ऑफिशियलों से कहता है कि तुमें जोल चाहिए हम वो सब कर सकते हैं पर बात यही है कि तुम इसको बहुत मिस करती थी थोड़ी देल बाद अरियाना को जब अच्छा लगने लग गया तो सालोड और उसके पास आता है वो काम करकर जड़ा थक गया था तो नैचरिली उसका मसाज हो करने लग जाती है उबरिक उन दूनों की केमेश्टी बहुत अच्छी लगती है अर लोगों के साथ वो घुल मिल जाता है फूर टेस्ट करता है डांस करता है हाडियानों उसका मज़ा करती है तुम्हारे डांस बहुत ही ब्यूटिफुल है एक दूसरे का साथ इने बहुत अच्छा लग रहा था रात में सालोडोर को उसके फादर मैसेश करते है कहते है कि अ सालोडोर कहता है कि हम आपको जितने पैसे देने वाले है इसमें आप बहुत सारी लैंड बाय कर सकते हो फिर से सब कुछ रिबिल्ड कर सकते हो यह ओफर देखकर अपरी भी इस बात को कंसीडर करने लग गई थी शाम में अरियाना पियानों के पास केंडल लगा रही थी सा हुआ ह करने के लिए में यहां पर आये हुआ हुआ हुआ। अगर यहाँ के ओना लैंड सेल नहीं करना साथी थी, तो जादा पैसे दे देते, सब कुछ खाम हो जाता, यावर अपरी आती है, और सालोडोर को कही थी कि मुझे तुमसे बात करनी है, सालोडोर के फादर उसे डबल अमांट देने के लिए रेडी थे, पर अपरी उसके लिए मना कर देती है, वो उसके साथ अच्छी तरीके से बिहेव नहीं करते है, तो सालोडोर कहता है कि आप लोगों के साथ इस तरीके से बिहेव नहीं कर सकते है, वो उसे में यहाँ से जाने लाग या, सालोरर कहता है कि हम यहाँ पर business करने वाले हैं हैं हमारे पास बहुत सारे हैं हमें किसी और तरीके से business करना चाहिए उसरी वादर बात मानने के लिए ready नहीं थे सालोरर कहता है कि मैं आपके साथ अब business नहीं कर सकता उनकी company quit कर देता है वो अबरी से बुझता है कि क्या आपको पता है कि वो कहाँ पर गई होगी अबरी कहीती कि उसे जहाँ भी अच्छा लगे वो वहाँ पर जाती है उसे कुछ भी पता नहीं था शालोड और उसे बहुत request करता है बहुत लंबे सफर के बाद वो पुनों तक पोश गया हर जगा पर उसे ढूनने की कुशिश करता है पर उसे कहीं पर भी नहीं मिलती ये place रिलेटूली बहुत बड़ा था वो सी के पास आ गया और अरियान उन्हें उसे जिस तरीके से कहा था उस तरीके से रिलेक्स करता है कुछ व्लॉगर्स वहाँ पर विडियो बना रहे थे तो उसे उसके बारे में पूछता है उन्हें पता नहीं था और गहते हैं कि अगर तुम हमारे साथ आना चाहते हो तो आ सकते हो इस बात के लिए सालोडोर उन्हें मना करता है और भी कुछ समय के लिए आरियाना को ढूटना चाहता था उसे सज़ेस्ट कर रहे थे कि पानी में स्विमिंग उसे ट्राय करनी चाहिए यह बहुत ही थंडा पानी था पर फिर भी सालोडोर अंदर चला क्या एक दिन अरियाना सालोडोर के फोन को गल्दी से चार्च पर लगा देती है यह वही फोन है जो उससे टूट गया था तुरन सालोडोर को उसकी लोकेशन पता चल गई वह जल्दी से वहाँ पर बागा और व्लॉगर से लिफ्ट लेता है उन्हें अपनी सारी स्टोरी उसने पता दी थी वो गयता है कि आरियाना ने तुम्हें कन्वेंस कर दिया कि वहाँ पर तुम्हें होटल नहीं बनवाना है उसने तुम्हें अच्छे के लिए चेंज कर दिया है वहाँ पर बोचा और आरियाना के पास आ गया उसे देखकर बहुत ही सप्राइस थी, सालोडोर कहता है कि तुम्हें क्या लगा था, तुम से ली जाओ कि और मैं तुम्हें ढूनने के लिए भी नहीं आओंगा, तो गहता है कि मैंने अपना बिजनेश छोड़ दिया है, एक साल के लिए मैं खुद के लिए छुट्टी ले वाटल भी अब नहीं बनने वाला है, उसे अब सी के पास ही रहना था, आरियानों और उसे सी बहुत पसंद था, तो गहता है कि मुझे यही पर रहना है, उसने कहा कि हम दोनों को मिलकर यहाँ पर घर बनाना चाहिए, वो अभी उसे काइट सर्फिंग के लिए ले लेकर जा ठीक एडवेंचरों स्टार करते हैं, इसे इसाद यह मुवी एंड हो जाती है,